नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Jammu Ladakh vision के साथ। करीबन दो महीने का समय बीतने वाला है। जब मैं यहाँ पहले आता था तो जैकेट पहन के आता था और आज शर्ट में आया हूँ, यानी कि सर्दी से गर्मी का महीना जो है वो बदल चुका है। लेकिन इन BSF और CISF Aspirants जो यहाँ पर पिछले दो महीनों से बैठे हुए हैं, उनकी ना तो कोई सुनवाई हो पा रही है, ना ही कोई पहुँच आवाज़, इनकी आवाज़ कहीं तक पहुँच पा रही है। लेकिन ये लोग दृढ़ता के साथ संकल्पबद्ध होकर पूरी तरह से इसी तरीके से बीजेपी दफ्तर के बाहर बैठे हुए हैं। पहले ये ग्राउंड में बैठे रहते थे, लेकिन वहाँ से पुलिस वालों ने निकाला। तो अब ये सामने आप त्रिकुटा नगर का गुरुद्वारा देख रहे हैं और गुरुद्वारे के ठीक सामने जो ग्राउंड है, उस ग्राउंड में इनको शरण मिली है और यहाँ पर ये बैठे हुए हैं। और यहाँ पर इनका ध्यान रखने के लिए, ध्यान रखने के लिए मैं क्यों बोल रहा हूँ, आप समझ सकते हैं। ठीक सामने पुलिस वाले जो हैं यहाँ पर तैनात किए गए हैं। ख़ासतौर पर एक बार पुलिसिया कार्रवाई इन पर हो चुकी है और अब फिर पुलिस तैनात कर दी गई है। बीजेपी के जो प्रधान हैं वो यहाँ पर कई बार इनके, इनके लिए जब इनसे सवाल जवाब होते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे ध्यान में है, लेकिन इनसे मिलने के लिए कभी ही उनके पास समय मिलता है। आज इनका हालचाल जानने के लिए कुछ कांग्रेस और कुछ इंडिपेंडेंट corporators जो हैं वो यहाँ पहुँचे थे, ताकि इन लोगों का कुछ हौसला बढ़ाया जा सके, ताकि ये लोग अपनी जो जायज़ मांग है इनकी उस पर इसी तरीके से दृढ़ रह सके। तस्वीरें अभी आप देखेंगे, हाथ में तिरंगा झंडा है और इसी तिरंगे झंडे की सेवा के लिए ये लोग सरकार से गुहार लगा रहे हैं। इस वक्त भी कॉरपोरेटर जो हैं यहाँ पर बैठे हुए हैं। बात करते हैं नहीं कॉरपोरेटर से कि आखिरकार क्या कुछ इन लोगों की बात सुनी है इन लोगों ने और क्या कुछ समझ में आया है इनके। गौरव जी हमारे साथ मौजूद हैं। गौरव जी, आप आए हैं आज इनसे मुलाकात करने के लिए। करीबन डेढ़ दो महीने का समय जो है वो बीत रहा है। बीजेपी दफ्तर के बाहर ये लोग इस तिरंगे झंडे की सेवा करने की मांग को लेकर बैठे हुए हैं। इनसे बातचीत आपकी हुई होगी, इन लोगों ने भी आपको अपनी व्यथा सुनाई होगी, क्या कुछ समझ आया आपको?
ये समझ ये आया कि इन बच्चों का एक कसूर है। इन बच्चों का ये कसूर है कि इन्होंने भारतीय जनता पार्टी को वोट किया, जो इन बच्चों ने खुद बताया। आज हमारे डोगरों के लिए क्या कर रही है भारतीय जनता पार्टी? ये तो हमारे प्योर डोगरा हैं, ये तो गांव में बसने वाले वो बच्चे हैं जो भारत माता के लिए अपनी जान जोखिम में डालने के लिए तैयार बैठे हैं और निशावर, अपनी जान निशावर करने के लिए तैयार बैठे हैं, अपनी वर्दी मांग रहे हैं। क्या कसूर है इन बच्चों का? क्या यह कसूर है कि भारतीय जनता पार्टी को निस्वार्थ वोट किया? क्या इन बच्चों का यह कसूर है कि इन्होंने डॉक्टर जितेंद्र सिंह की बातों में आकर भाजपा ज्वाइन की। जब इनकी युवा जोड़ो रैली थी, उसमें इनको गुमराह किया गया और इन बच्चों को भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करवाई गई। और जब ये अपनी डिमांड के लिए इनके मुख्यालय के बाहर बैठे तो तब आपने एक सौ, दफ़ा एक सौ चौतालीस लगा दी। डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी से पूछना चाहता हूं कि पिछले दो महीनों से ये आपके घर के बाहर बैठे हैं, क्या एक बार भी आपको ख्याल नहीं आया कि कभी बारिश थी, कभी सर्दी थी और अब गर्मी आने वाली है, तो इन बच्चों के ऊपर क्या बीतती होगी, इन बच्चों के माँ बाप के ऊपर क्या बीतती होगी, जिनके बच्चे अपनी, अपने हक की लड़ाई लड़ने के लिए दो महीने से यहाँ बैठे हैं भूखे प्यासे। क्या बीतती होगी उस माँ के साथ, उस बाप के साथ, उस बहन के साथ, उस भाई के साथ, जिसका भाई यहाँ आज भूखे प्यासे बैठा है। क्या कसूर है इनका? क्या यह कसूर है कि जम्मू को आगे बढ़ाना है, डोगरों को प्रमोट करना है? ऐसे करेंगे डोगरों को प्रमोट? 370 टूटने के बाद हमारी हंसती खेलती स्टेट को यूटी में तब्दील करने के बाद आपने वादा किया था कि विकास ही विकास होगा, नौकरियां ही नौकरियां होंगी। कहाँ है विकास? कौन से घर पे छुपा है, कौन सी गली पे छुपा है? कहाँ है वो नौकरियां जो आपने वादा किया था? आप बताएं जम्मू के साथ ये कौन सा भेदभाव कर रहे हैं? आप स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट लगाते हैं, साइन बोर्डों से डोगरी गायब है, हिंदी गायब है। ऐसे करेंगे स्मार्ट सिटी का? ऐसे लेंगे जम्मू को आगे? जो पिछले साठ दिनों से ये बच्चे यहाँ बैठे हैं, मैं तमाम उन डोगरों लीडर से, उन जम्मू के लीडर से जो कहते हैं कि हम जम्मू के लीडर हैं, उन पंचों से, सरपंचों से, उन बीडीसी मेंबर से अपील करता हूं कि इनके फेवर में आए।
आपको लगता है कि
गांव-गांव में प्रोटेस्ट होने चाहिए ताकि ये बच्चे जो ओवर एज हो रहे हैं इनको इनका हक मिल सके। जब ये ओवर एज हो जाएंगे क्या करेंगे ये बच्चे? ये पढ़े लिखे नौजवान हैं, क्या ये पकौड़े बनाएंगे? क्या ये रेहड़ियां लगाएंगे? क्या करेंगे ये बच्चे?
आपको लगता है कि बीजेपी ने भी जम्मू के युवाओं के साथ बराबर भेदभाव जो है वो जारी रखा है? क्योंकि अगर यही प्रोटेस्ट कश्मीर घाटी में हुआ होता तो अब तक बात कहाँ से कहाँ पहुँच गई होती।
देखिए, आज भी जो देखने को मिलता है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो कश्मीरी हुकूमत के आगे कहीं ना कहीं झुकी बैठी है। कुछ दिन पहले मैं एक बयान सुन रहा था कि आर एस पठानिया जी कहते हैं कि प्रोटेस्ट करने से, जब ऑफिस के बाहर बैठने से इंसाफ नहीं मिलता। वह भूल गए जब वो कांग्रेस में थे तो वो कैसे प्रोटेस्ट करते थे। आज जब भाजपा में आप आ गए तो आपको याद आ गया कि प्रोटेस्ट करने से हक नहीं मिलता। उसी भाजपा में आप आए हैं जो सत्तर साल सत्ता से बाहर रही और प्रोटेस्ट ही उनका माध्यम था सत्ता में आने का।
ये पुतले जलाने वाले लोग हैं, ये एडमिनिस्ट्रेशन नहीं चला सकते। एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए आपको कुछ करके दिखाना पड़ता है, आपको झूठे वादे नहीं करने हैं।
गुरु जी, मैं कमी, कम से कम सातवीं आठवीं बार यहाँ पर आया हूँ इनकी रिपोर्ट करने के लिए। मैंने पिछले तीन चार इंटरव्यू में इन लोगों को समझाने की कोशिश की कि इस दर, इस दर पर बैठने का कोई फ़ायदा नहीं है, यहाँ से इनको कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, लेकिन फिर भी ये लोग डट कर पिछले दो महीने से यहाँ पर बैठे हुए हैं। लगता है कहीं ना कहीं, अ, इनके भरोसे के साथ छलावा कर रही है भाजपा।
देखिए, ये अगर बच्चे यहाँ नहीं बैठेंगे तो कहाँ बैठेंगे, कहाँ गुहार लगाएंगे? आज सत्ता में तो यही लोग हैं। बड़ी शर्म की बात है कि इन लोगों को अभी भी शर्म नहीं आई।
इनके हाथों में कुछ है आपको लगता है?
देखिए, इनके हाथों में कुछ होता, आज तो प्रधानमंत्री जी तो इन्हीं के ही हैं, आज गवर्नर तो इन्हीं के हैं, आज लेफ्टिनेंट गवर्नर इन्हीं के हैं, और सियासी लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं, किसी ब्यूरोक्रेट से नहीं आए हैं, सियासत, सियासतदान है हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब। क्यों नहीं आज, आज दिन तक उन्होंने इन, इन बच्चों के लिए सुनवाई की? क्यों नहीं इन बच्चों के लिए कोई प्रोटेस्ट करने के लिए यहाँ आगे आता? क्यों भारतीय जनता पार्टी का कोई भी एमएलए, एक्स एमएलए या एमपी या कोई भी इनका स्पोक पर्सन और जो इनके रविंदर रैना जी जो इस तरफ शॉल लेकर डोगरों को डोगरा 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 करते हैं और नाचते फिरते हैं, तो ये क्या बच्चे डोगरे नहीं है क्या? ये बॉर्डर पार से आए हैं?
अमित जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। अमित जी, अ, ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से पिछले दो महीने से ये लोग लगातार अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर बैठे हुए हैं, मांगे क्या, अपने अधिकार को लेकर ये लोग बैठे हुए हैं, अपने हक की लड़ाई के लिए बैठे हुए हैं, लगता है कि इंसाफ मिलेगा इन लोगों को यहाँ से?
नमस्कार जी। देखो जी, जब हमारे भगत सिंह थे, हम बुक्स में पढ़े हैं, जब भगत सिंह जी, राजगुरु जी इतने बड़े बड़े लीडर हैं, उन्होंने हमारे साढ़े देश वास्ते लड़े, तो उ'नें बी साढ़ा अज्ज देश आज़ाद होया। एह् बी साढ़े भ्राऽ फौज च जाना चांह्दे ऐ ते इस देश दी सेवा करना चांह्दे, ते इ'नें बी हक्क दवाई छड़गे। अज्ज इस दो म्हीने होई गे बैठे दे, ते पूरा जम्मू दिक्खा दा, पूरा कश्मीर दिक्खा दा, पूरा देश दिक्खा दा। ते इं'दे मीडिया दा बड़ा शुक्र अदा करना एह् लोकां दा, जेह्ड़ा तुस एह् आंदे ओ, एह् चीज़ लोकां तक पहुंचांदे ओ, ते इं'दी आवाज़ सैंटर तकर, मोदी तकर सानूं लोक पहुंचागे और इं'दे नाल रैह्गे। आने आह्ले टाइम च एह् बी इं'दे नाल वादा करने मीडिया सामने, सानूं इस चीज़ वास्ते होर ज़्यादा लड़ना पए। साढ़े होर बी साढ़े कारपोरेटर भैन भ्राऽ इत्थै आइयै बैठगे।
इसी जनता की आवाज़ बनाओगे?
बिल्कुल जी, दिक्खो अज्ज इं'दे नाल होआ दा, कल बाकी स्टूडेंट जेह्ड़े पढ़ा दे लिखे दे लोक, उ'नें बी जॉब लैनी, ओह् कुत्थूं लैगे? फायर ब्रिगेड दी नौकरी निकली ते जम्मू दी लिस्ट ज़्यादा बनी ही ते कश्मीर दी घट्ट बनी, ओह् कैंसल होई गेई। दस्सो ना किन्ना प्रैशर ऐ कश्मीर दा। इ'यो चीज़ कश्मीर च होंदी ते उत्थै दे कश्मीर दे लोकल लोक बी उं'दा साथ दिंदे, सपोर्ट करदे, उत्थै दे लीडर बी उं'दा साथ दिंदे, उत्थै दी ब्यूरोक्रेसी बी उं'दा साथ दिंदी। साढ़े जम्मू दे लीडर क्यों कमजोर होई गे, सानूं एह् समझ निं आ दा। ओह् आखदे सत्तर साल भेदभाव, में आखेआ पंज होर लाई लैओ, पचह्त्तर साल होई गे भेदभाव जम्मू नाल होआ दा। दो साल यूटी लग्गी, त्रै साल सरकार, पंज साल होई गे, ते हल्ली साढ़े जम्मू दे लोकां नाल धोखा होआ दा, भेदभाव होआ दा, बड़ा तगड़ा होआ दा कि हर जगह दिक्खो, हर स्टूडेंट दुखी ऐ, हर बिजनेसमैन दुखी ऐ, रोजगार रेह् निं ऐ, कित्थै जाह्गे? इं'दे मां प्यो उप्पर केह् बीता दी?
मां अग्गें हफ्ता बच्चा इक घैंटा बी अग्गें पिच्छें चली जंदा ना, मां परेशान। एह् दो म्हीने दे बैठे दे ऐ, ते इं'दी मावां किन्नी परेशान होनियां।
जी कुछ इक एस्पिरेंट भी साढ़े नाल है, उं'दे कन्नै बी गल्ल करने आं। हले भी उम्मीद है तुहानू? दो महीने ते हो गए न, और किन्ना इंतजार करोगे?
उम्मीद महाराज इं'दे कोला गै होनी, वोट इ'नें दित्ते दे। तुस आखो इत्थै कैह्ली बैठे, अग्गें पिच्छें बैठना हा। वोट इ'नें दित्ते, इं'दे कोला नौकरी लैनी, अग्गें पिच्छें कैह्ली बैठना असें? वोट निं दित्ते इ'नेंगी। जो डीडीसी इलैक्शन होंदी ऐ, अनुराग ठाकुर दिल्ली दा आई जंदे मिनिस्टर इत्थै बनियै। ते हून इं'दे इं'दे दमाग पागल इं'दे बोली निं सकदे, गूंगे कैह्ली बनी जंदे उत्थै जाइयै? दिल्ली जाइयै बोलन ना, सनान ना उ'नें बने तुसें डीडीसी इलैक्शन मौके वादा करी आए हे।
जदूं तुहाडे कोल आए ही ते तुहानू की आखेआ ही इन्हां ने?
जेल्लै पैह्लें मैरिट लिस्ट आई ही इक बारी, उसलै बच्चे प्रोटेस्ट कीता हा। बच्चे आखेआ जी पंज ज्हार नौकरियां होर देओ। डाक्टर साह्ब होर आखदे पंज ज्हार निं, दो ज्हार वैकेंसी तुसेंगी देई गै ओड़ी ऐ, जाओ तुस घर बैठो। ते जेल्लै फाइनल रिजल्ट आंदा, उ'ऐ तेरां सौ छपुंजा बच्चे लांदे न। दो ज्हार वैकेंसी कुत्थै गेई तुसें? कोई पैंचा सरपंचा वादा थोह्ड़ी कीता, चलो मन्नेआ गलती होई गेई। एह् तेती सौ करोड़ जंदा पीएम हून, इ'नें देश चलाना ऐ, इं'दे कोल जम्मू निं चला, देश कु'न चलना?
अज्ज तुहाडे कोल एह् आए दे न corporators, इं'दे कन्नै बी गल्लबात होई, की गल्लबात होई तुहाडी?
एह् ते पैह्लें बी आखदे साढ़े कन्नै न, सारी जनता साढ़े कन्नै ऐ। इक इ'यै जेह्ड़े बैठी गे ना कुर्सी उप्पर, ओह् इन्ना घमंड निं करो ऐ, जे जनता चाढ़ी सकदी तुआरी सकदी ऐ।
ते मैं ते इ'यो आखां कि दो म्हीने हो गए, होर किन्ना इंतजार करोगे तुस? मैं
इलैक्शन बी आनी नी,
इलैक्शन आने ते हले डेढ़ साल है, इलैक्शन आने ते हले डेढ़ साल पेदा।
ते डेढ़ साल ते इन्ने चिर जनता गी जागरूक करने ना असें। फिर इ'यै कम्म होआ, चिड़ी उड्ड, मैना उड्ड, तोता उड्ड ते रैना उड्ड।
हून तुसी केह् इक खिलाफ मुहिम शुरू करोगे अगर तुहानू तुहाडी आवाज़ नहीं पुजदी है, की करोगे तुस लोग?
ओह् जे सिद्धी उंगला नै घ्यो निकली जा, उंगल टेढ़ी करने की जरूरत ऐ? जे नौकरी देनी ना असें ते असें कैह्ली
अगर नहीं निकलेआ, अगर अगर नहीं निकलेआ ते
ते उंगल टेढ़ी होई जंदी फिर। जेह्ड़ा डब्बे च पाना जानदा, ओह् कड्ढना बी जानदा।
एह् पुलिस वाले इत्थै मैं दिक्खेआ तुहाडी ड्यूटी,
एह् बी साढ़े घरा दे न, केह् करना, मजबूर न बेचारे।
तुहाडी ड्यूटी ते लग्गे दे न,
कल ते असें नो वर्दी पाई जाह्गे, असें बी इं'दी नौकरी करनी ऐ, नेता लोकें दी नौकरी करनी ऐ असें। एह् आपूं जंदे न, मशाले बुक्कल मारदे, अग्गें पंदरां पंदरां दे सपाटे होंदे रक्खे। खतरा ते उ'नें होंदा जेह्ड़े कन्नै जा दे होंदे न, इं'दा केह् ऐ? इ'नें आखना जै श्री राम ते बड़ी जाना गड्डी अंदर। मरदे बेचारे उ'ऐ जे कांस्टेबल कन्नै होंदे, कमांडो कन्नै होंदे, खतरा उ'नेंगी होंदा, इ'नेंगी थोह्ड़ी खतरा होंदा।
ओह् खतरा चुक्कने आस्तै तुसी त्यार हो।
हां त्यार आं असें, जेल्लै मर्जी खलेरो असें बार्डर पर।
मगर हून एह् कोई सुनवाई ते होआ दी नहीं ऐ, ना डाक्टर जितेंद्र सिंह कुछ आखा दे न, ना रैना साहब हून कुछ आखा दे न थुआढ़े आस्तै, ते हून गल्ल बननी कि'यां ऐ?
इ'नें रक्खे दा मौन बर्त, हाली इ'नें आखना निं, इ'नें थोह्ड़े चिरै बाद बिच आखना। हाली मौन बर्त चला दे इं'दे, ताइयें निं आखा दे।
कोई कोई चाबी घुमानी पौनी
चाबी आपे घूमी आग आने टैमा पर।
केईं बारी इ'यां आंदे भंचाल आंदा ऐ, जेह्ड़ा बंदा बैठे होंदा ओह् बी खड़ोई जंदा। इं'दे कन्नै बी केह् नेईं बोलना यार, उसलै बोली पौन।
ते में इ'यै पुच्छना, थुआढ़ा सबर में दिक्खेआ दो म्हीने दा थुआढ़ा सबर चल रहा है, सबर किन्ना लंबा होर चलूगा?
जदूं तक साढ़ा कम्म नेईं होया।
इत्थै ही बैठोगे?
इत्थै बैठना।
ते साफ तौर पर आप देख सकते हैं, चाहे बीएसएफ हो चाहे सीआईएसएफ, दोनों एस्पिरेंट्स पिछले करीबन डेढ़ दो महीने से यहाँ पर बैठे हुए हैं और लगातार अपनी मांग को लेकर, अधिकार को लेकर, अपने हक को लेकर, क्योंकि ये लोगों का कहना है कि इन लोगों ने सभी तरह के टेस्ट पास किए हैं, सभी तरह की फिटनेस पास की है, मेडिकल पास किया है, सिर्फ कट ऑफ लिस्ट में इनके नंबर कुछ कम हैं, लिहाजा इनसे वादे किए गए थे, वो भी डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो पीएमओ में राज्य मंत्री हैं उनकी तरफ से, कि करीबन 2000 सीटें जो हैं वो BSF और CISF Aspirants के लिए बढ़ाई जाएंगी। लेकिन जब फाइनल लिस्ट आई तो वही 1356 लोगों का नाम ही सामने आया और जो कट ऑफ लिस्ट थी उसके हिसाब से उन लोगों की नियुक्तियां की गई। अब ये लोग पिछले डेढ़ महीने से अपने मांगों को लेकर बीजेपी मुख्यालय के बाहर बैठे हुए हैं और इन लोगों का कहना है कि जब तक इनकी मांगें पूरी नहीं हो जाएंगी, जब तक इनका हक इनको नहीं मिल जाएगा, इस तिरंगे झंडे को सैल्यूट करने का और इसकी रक्षा करने का एक मौलिक अधिकार जो इनका है और ये वर्दी पहनकर उसका उसकी रक्षा करना चाहते हैं, और वो जब तक अधिकार इनको नहीं मिल जाएगा तब तक इसी तरह से बीजेपी के दरवा दरवाजे पर कहें या फिर उनके आंगन में कहें या फिर उनके सामने दफ्तर के सामने कहें, यहाँ बैठे रहेंगे। और इन लोगों का ये भी कहना है कि अगर सीधी उंगली से घी नहीं निकला तो ये लोग उंगली टेढ़ी करना भी जानते हैं। अब इसे आप धमकी समझें या अनुरोध, ये आप पर है। बाकी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि इनके लिए और कुछ क्या किया जा सकता है, क्योंकि पिछले डेढ़ महीने से ये लोग अपना घर बार छोड़कर यहाँ बैठे हुए हैं, परेशान हैं। जब मैं यहाँ पर पहली बार रिपोर्ट करने आया था तो सर्दी का मौसम था, स्वेटर और जैकेट पहनकर मुझे आना पड़ा था, लेकिन आज करीबन 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है, गर्मी पूरी जगह से आ चुकी है। चाहे बरसात हो, चाहे धूप हो, चाहे गर्मी हो, इन लोग ये लोग लगातार इसी हाल में जो है इस दर पर बैठे हुए हैं और इन लोगों को उम्मीद है, इनकी आंखों में आशाएं हैं कि इनकी आज नहीं तो कल सुनवाई पूरी होगी। हम भी यही उम्मीद करते हैं कि इनकी आशाएं, इनकी उम्मीदें जल्द पूरी हों। इसी के साथ आपसे अलविदा लेंगे। बाकी के अन्य खबरों के लिए जुड़े रहें Jammu Ladakh vision के साथ। नमस्कार।